जब बाबा साहिब दो बारा लंदन पड़ने के लिए गई तो बाबा साहिब के पास जो पैसा था या बाबा साहिब को जो स्कोलर्शिप मिल रही थी, वो बहुत कम थी इसलिए बाबा साहिब एक टाइम खाना काते थे और दूसरे टाइम उन्हें भूक लगती थी तो वो एक गिलास में पानी लेते और जो दुकानों पर ब्राट सस्ती होती थी उन्हें खरीद कर उस ठंडे पानी के गिलास में बिगो कर खाते थे बाबा साहिब को किताबे पढ़ने का बहुत शोक था ऐसा हुआ कि बाबा साहिब जब अपने खाने के जो पैसे थे वो एक साइड रखते थे लेकिन बाबा साहिब को एक भुक चाहिए थी और उन्होंने उन्होंने खाने के पैसों से वो भुक खरीद ली और बाबा साहिब उन्होंने होटल में जाकर का कि मुझे खाना चाहिए खाने का ओडर तो बाबा साहिब ने दे दिया लेकिन जैसे ही बाबा साहिब ने जेब के अंदर पैसे हाट डाले पैसे के लिए तो बाबा साहिब को याद आया कि उन पैसों से तो मैंने भूख खरीद ली है खाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है बाबा साहिब तुरंट उठकर महां से आते हैं और महां कहते हैं कि मैंने गल्ती से ओडर दे दिया था मुझे खाना नहीं खाना है मुझे भूक नहीं लगी है और बाबा साहिब पानी पीकर महां से वापस आ जाते हैं और बाबा जान बचा लेती है कि मेरे साहब इस भारत में रहने वाली इस पूरे महिलाओं को सम्मान की जिंद्गी देंगे आज बाबा साहब ने हिंदू कोडविल बना कर हम महिलाओं को इस देश की सासक बना दिया है आज बाबा साहब ने भारत का समिधान बना कर हमें इस देश की सास हुआ है मैं कभी भी बाबा साहिब का रिन नहीं उतार सकती है लेकिन जितना मुझसे हो सकेगा मैं उतना काम बाबा साहिब के लिए चरूर करके जाओंगे अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटन से पहले